कि अभी संग्यान में लोगों के नहीं आए हैं गुप चुप गुप बाते हो रही हैं वह इसलिए हो रहा है ताके इस समाज को जो के एक बड़ी संख्या में हिंदुस्तान के अंदर मौजूद है यानि दलिष समाज और मुस्मिन समाज इसको डराके और धंका के रखा ऺड़े जाए ताके वह संबेधान का सहारा लेके वह सियासत की गदी पे नफन सके तो सियासत की गदी ंतफिर रखनाही और हुकुमरानी से दूर रखना असल करो बिशार करने में जब सत्ता आई तो उस समय इस तरीके के साइद दली मुस्लिमों पर अक्ते चार नहीं हुए थे देखिए आपके बात बता है तुम भाहुजन समाज पाइटी जिसकी हाई कमान मायावती जी है मायावती जी का शुरुआती दौर जब देखींगे तो मानवर काशी राम जी न नहीं यह नहीं कहा के मैं डली समाज के लोगों को मैं मुस्लिम समाज के लोगों को या मैं चमार समाज के लोगों को यह सब हुक्मरान बना चाहते हूं उन्हों नहीं कहा कि म найти मिशन के साध़् बिल्कुल लगी रही और यजिशन को आगे बढ़ाने में São charges दियाू आध कर我很 करते हैं कि आपने संग्ठन बनाया है तो यह कब बच्चा अभी बच्चा फिर बड़ा होगा जब तो बहुत कुछ बिगड़ चुका होगा देखिए जिन पाइटियां का यह संग्टन है नेशनल बहुजन अलाइंस यह असल में यह पाइटियों का संग्टन है और हर यह लोग वकार रखते हैं जैसे हम बात करें हमारे सुरेश माने जी हैं महारास्ट के अंदर बहुत अच्छा काम चाहिए अगर आज 2019 का चुनाव होगा अभी सब लोग मसीन के अंदर घरवड़ बताते हैं कि आने वाले समय के अंदर चुनाव मसीन से कराना पसंद करेंग शक होता है कि एवी एम मशीन में कुछ न खी गढ़वर की गई है अभी हाल ही मैं एक म्हुना रहाऊं एक हैकर भी पकड़ा गया है जो यह मशीन को है कर देता तो जब इतने यह सारे लोग इतनी सारी पाइटिया जब इसके हित में नहीं है तो हमारा मानना यह है जब इतनी सारी पाइटिया इसके वरोध में इवी एम के द्वारे एलेक्शन नकराए जाए जाए जब इतनी सारी पाइटिया इसके वरोध कर रहे हैं तो उनके उनकी भावनाओं की कर दो